Okay guys, welcome to my channel. आज मैं और एक नया वीडियो लाया हूँ, क्योंकि मैं इतना दिन से यही देख रहा हूँ कि यूट्यूब वाले ये अपलोड कर रहे हैं कि आप ये कर लो, ये कर लो तो आपका स्पीड बढ़ जाएगा, ये वीपीएन यूज़ कर लो, वो वीपीएन यूज़ कर लो। मैंने सब कुछ ट्राई किया है और सच बताऊँ <laughs> कोई भी काम नहीं करते हैं, ठीक है, कोई भी काम नहीं करते हैं। तो मैंने बहुत सारे वो मतलब मैंने आपको पहले ही बताया था, मेरा एक फ्रेंड है जो Reliance Jio में काम करते हैं, तो उनके द्वारा और मैंने बहुत सारे रिसर्च किए हैं, तो इसके बाद मुझे कोई सेटिंग्स या कुछ ट्रिक मिले, ठीक है, और जो हंड्रेड परसेंट काम करेगा मेरा। आप अभी मैं आपको अभी मैं सबसे पहले मैं मेरा स्पीड टेस्ट करा देता हूँ आपको। ये देखिए, मैं आपको आपको सबसे पहले स्पीड टेस्ट दिखा देता हूँ। थोड़ा सा वेट कीजिए, मेरा सर्वर अभी फाइंड हो रहा है। तो ये यूट्यूब वाले जितने भी बताते हैं ना, ये करो वो करो, सब बेकार है। मैंने सब ट्राई किया है और मुझे बहुत सारे गुस्सा भी आए, क्या करूँ, गुस्सा आएगा तो क्या करूँगा फिर, कुछ नहीं होता है। तो अब मैं आपको बताता हूँ, जो मैं अभी स्टेप बताऊँगा आपको वही करना है, कोई दूसरा फॉलो नहीं करना है। अब अगर आप ऊपर नीचे किए तो ऐसा कुछ नहीं होगा। तो इसके लिए आपको सबसे पहले मेरा हमारा वीडियो को पूरा देखिए आप, ठीक है, और आपको ट्राई करना चाहिए इसको। इसके बाद देखिए आपका स्पीड कैसा होता है। मेरा आप देख सकते हो पिंग 174 है और डाउनलोडिंग इतना कितना घटिया है यार, 1.62 है और अपलोड है 3.55। यार बकवास है, बहुत बकवास है। तो आपने मेरा ये देख लिया, चलो ये स्पीड टेस्ट हो गया हमारा, तो उसका मैंने स्पीड टेस्ट आपको बता दिया। तो अगला स्टेप आपको क्या करना है, आपको ये पूरा वीडियो देखना है। तो इसके बाद आपको स्टेप बाय स्टेप करना है, ऐसा नहीं कि आप सबसे पहले ये स्टेप कर लो वो स्टेप कर लो। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना एपीएन सेटिंग में जाना है, ठीक है। आप अपने सॉरी एपीएन सेटिंग में जाइए, तो ये है एक्सेस पॉइंट, ठीक है, एपीएन का मतलब एक्सेस पॉइंट है। जाइए, यहाँ पे क्या करना है आपको, यहाँ पे क्या करना है आपको, यहाँ पे सबसे पहले बहुत इंपॉर्टेंट बात ये है, आपको अपना पोर्ट चेंज करना है। आपको क्या करना है, आपको पोर्ट चेंज करना है। आपको पोर्ट को ये लिखना है 8080, हो गया, ओके कर दीजिए आप। इसके बाद आपको अपना सर्वर चेंज करना है। आपको सर्वर में क्या लिखना है, आपको सर्वर में ये लिखना है कि jio सो इससे पहले आपको डब्ल्यू एफ यूज़ करना है, डब्ल्यू एफ jio इतने फाइव और ये जो भी है क्या बोलते हैं इसको परसेंटेज करना है। इसके बाद, इसके बाद आपको यहाँ पे ये लिखना है फोर जी डॉट कॉम। हो गया, आपने ये अपना सर्वर सेटिंग कर दिया। इसके बाद एक एक स्टेप देखिए करना, ठीक है। आपको स्टेप सबसे पहले ये स्टेप नहीं है, सबसे मैं जैसे कर रहा हूँ वैसे कीजिए। इसके बाद आपको ऑथेंटिकेशन को पेप में करना है, आपने पेप में कर दिया। इसके बाद ये है बैरियर, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बैरियर को आपको क्या करना है, यहाँ पे बहुत सारे बैरियर है, बैरियर को आपको एल टी ई में ही रखना है, ठीक है। अनस्पेसिफाइड को हटा के सिर्फ एल टी ई में रखना है, जिसके फ़ोन में फोर जी है तो एल टी ई में कर दिए। और इसके बाद आपको ये सेव करना है, ठीक है। आपने ये कर दिया। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको जाना है गूगल प्ले स्टोर में। आपको गूगल प्ले स्टोर में जाना है और सर्फ इजी एक वी पी एन है, इसको आपको वो करना है, इसको इंस्टॉल करना है, ठीक है। इजी है तो उसको अकाउंट क्रिएट करना है। मेरा एक्चुअली अकाउंट ऑलरेडी है तो मैं साइन इन कर रहा हूँ इसको। तो मैंने साइन इन किया, तो अभी लोडिंग प्लान डिटेल हो रहा है। अब इसको अब ये आपका कनेक्शन हो गया है, तो आप देख सकते हो। ठीक है, मैं अभी आपको बताता हूँ कि जो अभी मैं आपको बता रहा, मैं अभी स्पीड टेस्ट करके दिखाता हूँ आपको। एम एस आया है, आप देख सकते हो डाउनलोड स्पीड, आप देख सकते हो यार 88.44 <laughs> क्या बात। और अपलोड स्पीड देखो, अपलोड स्पीड यार ज़रा कम है, लेकिन चलेगा, आप हमें क्या, हमें डाउनलोड ही करना है। आप देख सकते हो अपलोड स्पीड कितना मस्त है। तो आप, आपने देखा, मैंने आपको प्रूफ भी बताया। तो आप जो मैंने अभी जो स्टेप किया है आपको वही स्टेप से करना है, आपको कोई दूसरा कोई स्टेप यूज़ करना नहीं है। अगर आप दूसरा स्टेप।